यह वीडियो जो अभी आपने देखा वो वीडियो उत्राखंट का ही है यहाँ पर किडानाज यात्रा में हर रोज लाखों यात्री आ रही है लेकिन अभी यहाँ पर ऐसे लोग पिया रही है जिन्होंने चारधाम यात्रा को एक पिकनिक स्पोच बना दिया है भक्ती और उत्राखंट की संस्कृति को इन्होंने मजाग बना दिया ताजाउधारण इस वीडियो में देखी कैसे किडानाज यात्रा पर आकर ये लोग गाड़ी के उपर बैटकर दिन धाली शराब का नशा कर रही है दरसल आपको बता दे ये वीडियो किडानाथ जाने के रास्ते में सोन प्रियाग के पास का है जहां पर कुछ यूवक अपनी थार में पाजी कर रही थी ये लोग थार के उपर चड़कर शराब पी रही थी बीच सड़क पर ये हो रहा था और बाकी शर धालो इन्हें देख रही थी वीडियो में देखा जा सकता है कि कुछ यूवक थार के उपर चड़कर शराब पीते देख रही है तब ही वहाँ पर एक शक्स आकर पूछता है कि कहां से आई हो ये लड़के जवाब देते हैं कि वो गाजबास से यहां आई है फिर शक्स उनसे कहता है क्या वो यी सब का नई और शराब पी नई यहां आई है इनको सोन प्रियाक्षेत्र से ही वापस गाजाबाद भेच दिया सीयो गुप्त काश्ची ने बताया कि गाजाबाद के रहने वाले दुशार चौधरी अभिशेक चौधरी दिपांशू और राहुल के खिलाफ कारवाई की गई है और अगर आइंदा भी चारधाम यात्रा मे एक पवित्र यात्रा है जहां लोगों को शधा और आस्था के भाव से आना चाहिए लेकिन कुछ लोग मंदिरों में सिर्फ दिखावे के भाव से आ रहे हैं सिर्फ रील्स और वीडियो और फोटो बनाने के लिए लोग यहां पर पहुंच रहे हैं जिसकी वजह सी जो सच चार धाम यात्रा पर निकले इन योकों को पाजी करना भारी पढ़िया और जब पुलिस ने इन हैं पकड़ा तो यह हाथ जोड़ने पर मजबूर हो गई और पुलिस ने इन हैं चार धाम यात्रा से लोटा दिया और भारी भरकम चालान भी किया है जिन यात्रियों द्वारा धुम्रपान किया जा रहा है, शराप का सेवन किया जा रहा है, और किसी प्रकार का नशीली पतार्थ का अगर सेवन किया जा रहा है, तो उनके विरुद हम कडोर कारिवाई कर रहे हैं रेगुलर्ली हम लोग सोरप्र्याक शेत्र में, जो हमारा यात्रा रूट है, प्रेक रूट में और जो केदार्राथ मंदिर परिसर है, उसके चारो और अभियान के अतर का रोजारा हम चालानी कारिवाई कर रहे हैं साथ ही मैं अनुरोद करूँगे कि इतने भी हमारे यात्री आए हैं, वो धाम की मरियादा बनाई रती और किसी भी प्रकार का खुर्दा नशा आदी का सेवन ना करें और जो हमारा धाम है उसको पवित्ता को मेंटेन करें